आपको खोकर मैंने सब कुछ खो दिया मा लोगों के घरों में सफाई कर करके आपने मुझे बढ़ा किया लेकिन मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सकी मा ये देखे मैं आपके लिए क्या लाई हूँ अपनी कमाई से लिया था आपके लिए सोचा था आपको दूंगी आपको देख पाती लेकिन से पहले ही आप आगे तूँ? आओ आपके लिए कॉफी ये लेजे कॉफी लैप्टॉप ठीक तो हो जाएगा ना? तुम नए लैप्टॉप क्यों ने ले लेती? इसके लाइफ कतम है? अरे, नेट साल पहले ही तो लिया था ऐसे कैसे लाइफ कतम? क्या प्रॉब्लम है? बताता हूँ नाइस कॉफी नाइस कॉफी एक लंबे वक्त के बाद मैं अपने सोशल मीडिया अकाउन पे लाइव हूँ बहुत कुछ कहना है लेकिन वक्त बहुत कम है अक्शली मैं इस लाइफ वीडियो पे सूसाइड करने वाले थी किसी ने मुझसे कहा था कि मैं सिफ कहती रहती लेकि मरती नहीं हूँ तो आज मैं आप सब को मर के दिखाऊँगे जैसे जैसे मेरे व्यूस बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे मैं मौत के और करीब आती जाऊँगे एक लाग एक लाग व्यूस पे मैं मर जाऊँगे कम ओन गाईज जॉइन मां इन इस लाइफ वीडियो और मेरे व्यूस बढ़ाओ और देखो मेरा सुसाइड लाइफ और मैं सोशल मीडिया अकाउंट हैश्टाग सुसाइड सर सोशल मीडिया पे लाइफ जाके सुसाइड अटेम्ट जी सर सर ये खाबर वाकिय अथेंटिक है ठीक है सर मैं पता करवाता हूँ अमजट सर कोई लड़की सोशल मीडिया पे लाइफ जाके सुसाइड अटेम्ट कर रहे है सुसाइड अटेम्ट रही सर पर सोशल मीडिया पे ये खावर बहुत वायरल हो रही है सपी सान ने लिंक भी वेजा चेक तस अब लोग मुझसे बार-बार पूच रहे हैं कि मैं सुसाइड क्यों कर रहे है और कईयों को तो लग रहा है कि मैं एक लाग व्यूस पाने के लिए ड्रामा कर रहे हूँ सरी लड़की वाकई सीरियस हैं नाटक कर रहे है अगर या नाटक भी कर रहे है तब इससे रोकना जरूरी है से ने बताया कि साईबर टीम इसकी लाउब लोकेशन को ट्रेस करने कोशिश कर रहे है पर यह वीपेन के जरीए कई IP आड्रेस जमप कर रहे है ज़या पंदरामीन पहले इसकी aquiloo इरिया था वह यह लड़की, अपनी आडेंटिटी रिवील नहीं कर रही है। सर लेकिन हमारे पास को डिरेक्शन नहीं है। सॉरी टू से लेकिन ये तो अंधेरे में तीर चलाना हुआ। अंधेरे में इस ही लेकिन तीर चलाते हैं। इंद्रा नगर में सब जगा इस लड़की की तस्वीर गूँ, लोगों से एपील करो। किसी के पास भी इस लड़की की कोई भी इंफ्रमेशन है, तो हमसे शेर करें। वैसे साइबर टीम भी इस लड़की की लाइब लोकेशन को ट्रेस करने कोशश कर दी है। नमस्कार, मैं आशुतोष राना क्राइम पैट्रोल सतर्क में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। एक्शन स्पीक्स लावडर दिन वर्ड्स, शब्दों से अधिक कर्म बोलता है, लेकिन आत्मत्या कोई साहसी काम नहीं है। लेकिन सवाल ये था कि ये सब उस लड़की का सोशल मीडिया पे फेमस होने का एजिंडा था। उसके बयान ने सोशल मीडिया और पुलिस महकमे में खलबली मचा दी थी। एक दिल दहला देने वाला अपराद गुमनाम था और एक लड़की का सोशल मीडिया पर लाई वाके स्यूसाइड करने के लिए कहना इतना लोगप्रे बन गया था कि हर जगह उसी की चर्चा होने लगी थी। जैसे हर एक कहानी के पीछे कही कहानिया चिपी होती हैं वैसे ही अपराद के पीछे भी कई सारे अपराद चिपे होते हैं पर इन अपरादों की तह में क्या चिपाता नमस्कार फ्लाइट 1234 में मैं एर होस्टेस मौनिका सिंह आप सबका स्वागत करती हूं हमारी फ्लाइट समंदर तल से 30 हजार फीट उपर है यानि बादलों से भी उपर में अपने चाह करता हैं अपने शीट का बहता है अपने शीट का बहां पाल उड़ सकते हैं अचा इस हैं में कुछ चाहे नास्ता मिलेगा मिलेगा आप आ उपर दिया बटन दबाईए यह वाली? यहां टै लो, तुम्हारे पापा की घंटी बच्गे रे हमारी नहीं कोन की घंटी बच्गे? कुछ भी बोलती हो, चलो खेल खतम करो अहाँ नमस्ते यादो जी नमस्ते के बच्चे पैसे देने नहीं आया ना तू नहीं, यादो जी ऐसा है ना कि वो तंखा नहीं मिली थी पर हम कल जरूर कोशिज करेंगे नहीं, भोलेंगे नहीं नमस्ते जया हो? अरे बहीं, हमेशा करो ना खर्चा और कर्जा तो पर्चा ही जा रहा है और आप ऐसे में मॉनिका को एरोस्टेस के कोश करने का सपना दिखा रहे है अर वो रासता हम निकाल लेंगे, तुम प्रिकर मत करो तुम हमा साथ नीचे शलो जर तुम से बात करना है अब बटा मॉनिका तुम बिलकुल प्रिकर नहीं करना है तो अच्छे से अपना पड़ाए पर ध्यान जो, ठीक है? अब चलो, मीचे चलो सर मुझे नहीं लगता वो लड़की इंद्रानगर की हुए यहां पर किसी ने उसका फोटो आइडेंटिफाई नहीं किया साइबर टीम का कहाना है कि लड़की जो सीम इस्तेमाल कर रही है वो फर्जी IDC लिए गया इसलिए उसे ट्रेस कर पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है लेकिन अभी अभी उससे बाचीत के दुरान बैक्ग्राउंड में मैंने एक ट्रेन के अवास होनी है और इंद्रानगर के वेस्टन पार्ट्स में ट्रेन ट्रेक्स है लेकिन सर्ब इंडिया में हर दूसरे इलाके के आसपास रेलवे ट्रेक्स है देखो हमें इस लड़की को किसी भी तरह से सुसाइट करने से रोकना है यह हमारा फर्ज है अभी के अभी इंद्रानगर के उस पार्स में जाओ जहाँ पे ट्रेलबे ट्रेक्स है वहाँ पे लोगों को इसकी तस्वीर दिखाओ सिस्टी फोटेश का अंगाला शायद किसी ने उस लड़की को वहाँ पर देखाओ हलो सर मैं निशा मैंने ही आपको फोन किया था यह है वो घर किसका करेंगे मालूम नहीं पर बहुत दिन से बंद पड़ा है आप का रहती है आप का रहती है पासवाली कॉलोनी में सर सर प्लीज चेक करवाये न देखें दिखें कितनी बद बुआ यह पक्का उस लड़की की ल मालो में सर, लेकिन कलोस की चीक सुनीथी मानिया आपस़ाए कवा, तल्ला थ्रवा Deno Sir, Sir.. इनका कहना है कि इस घर में एक साल से तला लगड़ा है हाँ saARAब, घर का मालीक तो दिल्ली में रेता है और घर बेचने को भेल लगाया हुआ है है आपके कहने हैं आमने बिना परमिशन लिए यहा! अब दोड़ दिया, घर का ताला भी तोड़ दिया, पर मैं मिला क्या, मरे हुए चुए है, नहीं सर, मैं जूट नहीं बोल रही हूँ, यहां मुर्डर हुआ था पर किसी ने शायद लाश का है अफ कर दिया, अच्छा, आपने खुद अपनी आउंकों से देखा था मुर्डर कर दिया, सर, यहीं पर, बस बस, शुक्र मनाईए अभी तक आपको अंदर नहीं किया हमने, वरना आप सपने नहीं, दिन में तारे देख रही होते हैं, सर, मेरा विश्वास कीजिए, यही मडर हुआता सर, बस किसी ने न उसकी लाश कायब कर दिया, यहां से, सनी, यह कोई मजाग नहीं हो रहा है, तीसजार व्यूस कंप्लीट होने में, सिर्फ साथ या आठ व्यूस बाकि है, कोई ड्रामा नहीं हो रहा है, हम ले, देखो, अगर आप इसलिए ससाइट कर रही हो, कि आपकी मा का कातिल पकड़ा नहीं गया, तो हम पर भरोसा रखिए हम आपकी मा के कातिल को पकड़ेंगे, लेकिन प्लीज, प्लीज, ऐसा कदम मत उठाई, यह कलाई तो कट गई, अब साथ हजार व्यूस पे, दूसरी, और नभे हजार व्यूस पे, और बड़ा, और फाइनली, एक लाख व्यूस पे, सूसाइड, प्रागाज जी, आप एक डॉक्टर हैं, और एक डॉक्टर की बीवी इस तरह की अंद्विश्राज की बात हैं करती हैं, मैं अपनी बीवी की तरफ से माफ से माफ ही मंगता हूँ, I'm really sorry, लेकिन अगर अगर अगली बार इनों ने इस तरह की गलती की, तो हमें इनके खिलाफ एक सॉलिट केस दायर करेंगे, जी, तुम्हें मेरे अंदर भी भूध नजर आ रहा है, हम, तुम्हें कितनी बार का है कि बिना पूचे तुम्हार मज रहा करो, मगर प्रकाश, तुम तो मुझ पर भरोजा करो, मैं कह रही हूँ न, मैंने उस लड़की का मंडर होते वए देखा है तो, सपने में देखा है तु आप तुम्हें बातों मत करो, रेडी हो जाओ, मैंने स्रैकेट्रिस के साथ एपॉर्ट में लिए, हम वहाँ पर जा रहे हैं, गेट रेडी सार, इंद्रानगर में रेलवे ट्रैक के पास में उस लड़की का पता लगाने की हम लगातार कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ पता नहीं चल रहे हैं, लाइव वीडियो में बैग्राउंड में मैंने कुत्तों के भॉखनी के वास सुन, तो हो सकता हो किसी ऐसे घर में हो, किसी लोग इसे कॉंटेक किया है, और किसी से भी पहचान नहीं हो पाई, पर शूरू-शूरू में इस लड़की की बात उसे यह हिंट मिलता है, कि वो किसी और के कहने पर इसुसाइट कर लिए है, किसी ने मुझसे कहा था, कि मैं सिर्फ कहती रहती लेकि मरती नहीं हूँ, तो आज मैं आप सब को मर के दिखाऊंगी, और सर एक और बात, लड़की के बैग्राउंड में रूम हिटर दिखा गया है, तो क्या लड़की किसी ऐसी जगह पे है, जहां पे इस वक्त हेवी विंटर है, लेकिन सर इस वक्त हमारे यहां तो सर्दिया जादा नहीं है, तो मैंने यह डिकलेरेशन फ़र्म साइन कर दिया, मेरे मरने के बाद, मेरे आखे, कितने हार्ट, लंग्स, लिवर, सब किसी ज़रूरत मंद पो दाहन कर दी जाएगी, मेरी उमीदे भले ही मल गई हो, पर किसी और के उमीदे नहीं मरनी चाहिए, मॉनिका, यह क्या कर रही हो तुम, अभी क्या भी रुख जाओ, मुझे नहीं मालूम, मैंने कितनी साहसे बाग ही है, और अब लगों के साथ, कितनी देर रहूंगी मैं, वाय अग्नोरिंग मी, I know, you are मॉनिका सिंग, and I'm Garima, याद है, हम लगनों में एर होस्तेस का कोर्स कर जाएते हैं? अब, sorry, sorry, I'm really sorry, I'm really sorry, में sorry, इसका अबर चल रही है, क्या? सारे कपड़े के ले कर दिये, अरे? कुनाल जी, वक्ला आगी है, क्या, कोई ऐसे बात करता है और होने वाली बती से, हां? कुनाल जी, आप आएगे ना अंदर, बहले इसके रूम में हीट राओन है उसे बार-बार पसीना आ रहा है सर ये ऐस एरिया में नहीं है जा विंटर है ये हमें भटकाने कुशिश कर रही है आनिया सर साइबर टीम की गरीमा से बात हुई वो लोक्षियर ने की लड़की मॉनिका सिंग लिये मॉनिका साथ साल पहले एक इंस्टिट में गरीमा के साथ एरोस्टेस का कोर्स कर रही थी लेकिन कोर्स बीच में ही छोड़ दिया था उसने मॉनिका सिंग का अड्रेस मिला जी सर बारा बंकी का अड्रेस है जो इंस्टिट के रिकॉर्ड में है क्या मेडम आपके फाल्तू की बात पर भरोसा नहीं किया मैंने, तो आपने एस्पी सर से शिगाइच कर दी मेरी, कि मैं आपकी बात के सुनवा ही नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि सर आपने मुझे पुछ गाद तो नहीं मिली थी ना, कहा है लाश, दिखाईया मैं, क्योंकि सर किसी ने उस यह लाश को कापिट में लपेड के कूड़ेदान में डंप कर दिया है. सर, मेरा भरोसा कीजिए, प्लीज. सर, सर यहीं देखे, यही देखे. रेनो, वाण डूटो. सर, सर यहां तो कहीं कोई लाश नहीं है? कर दो है लाश का अब यह लाश आ पर रहे हैं अभी दखा हिए कर लाश सर्फोट नहीं नहीं अपनेहीं काम कीजिए आप थोड़ी सी जब के ले लीजिए अपको सपने आते है ना वसकता ही कि लाश आपके सपने में आकर आपको बता दे कहा है वह किसा इधर प्रिष्ले साथ साल पहले वह लोग यहां से शिप्ट हो गए और उसी दरा अंशांती देवी वा मडर हो जातनी मॉनिका भी यही कह रहे थी कि उसकी मा का मडर हुआ था और उसकी मा को इंसाथ में मिला था कुछ पता चला क्या केस था हूँ सर लोकल पुलिस पाचीत की तो उन्होंने बताया के साथ साल से एक केस आंसाओ लोगा कृष्णा जी किसी पर आपको शक है मतला किसने मारा होगा आपकी बीबी का साहाम होँने नहीं मालूम सच क्या था लेकिन इस हास से के थोड़े दिनों बाद ही मोनिका और इसके पापा अचानक से पताने कहां काया भुगे लेखिए लेके जी सुरत प्रफिसर मोनिका इंदरानगर में है या ओके सर इस पीजिए सर का फोन था सब्सक्राइब किया कि मोनिका की लाइब लोकेशन इंदरानगर ही है वह वहीं से वीपेन के जरीए अपना आईप एड्रेस जम्प कर रही है सर हो सकता है कि मोनिका और इसको पादर इंदरानगर में ही शिक्त हुए हो और वो अपने ही घर से बैट कर विडियो बना रही है तो सर मोनिका का पादर कहां पे हो जो अफिसर मोनिका के माँ के माँ के मर्डर केस को हंदल कर रहा था मन से मिलता, शायद वहां से कि कुलू मिले, तुम यह ही रो, कुछ भी अपडेट हो, तो कॉल मी. सर, यहां रेलबे ट्रेक के पास तो तीन हजार से जादा घर है, हमें अभी तक ग्यारा ऐसी घरों के बारे हम पता चला है, जिन में कुट्टे हैं, लेकिन फिलाल यह पता नहीं चल रहा है कि लड़की कहा है, लड़की का नाम मुनिका सिंगे, और उसके बाप का नाम है पहले लखनव में रहती थी, और उसके महले वालों का कहना है कि वह वहां भी ऐसा हलोसुने ही तो कभी आत्मा और इसी वजहे से उसे ऑफिस से निकालने का नोट्स मिला था, और इसली ही उसने अपने सीनियस पे, हैरेस्मेंट और मॉलिस्ट्रिशन का चार्ज लगा गया, लेकिन सब जाच में कुछ नहीं निकला, इसके बाद वो ना वागू कहीं इस सब के पीछे निशा का कोई हिडिन एजेंडा तो ने इस निशा की सचे मुझे एस पी सर के सामने पेश करनी है इस निशा की वज़े से मुझे एस पी सर से काफी कुछ तो ने कोपला सर पेस्टल हाँ सर सर पहले फेक आड़ी का नमबार और अब पिस्टल मुझे तो लग रहा है यह लड़की कहीं क्रिमिनल एक्रिबिटीस से जुड़ी है यह भी मुम्मिन है कि लड़की किसी क्रिमिनल को चुंगल में फासी है यो से यह सब करने के लिए मजबूर कर रहा है रिकाम करो इतने भी ऐसे सस्पीशियस और हिस्टी शीटर्स का इंदरनगर से तालोक है सब की डेटेल्स निकला और जल्दी करो ओके सर जी सर यह कृष्णा और शांदे के बेटी मोनिका ही है लेकिन ये इस तरह से सुसाइट क्यूं कर रही है यही तो हम भी जानने की कोशिश कर रहे है अच्छा ही अपनी मा के कतल के बाद अपने फादर के साथ कहां शिफ्ट हुई थी मालम नहीं से एक दिन ये और इसके पिता चनक से गाइब हो गए कह रहे थे कि इने अपनी जान का खत्रा था हमने इने भरोसा भी दिया कि हमने इस उरक्षा देंगे लेकिन ये बिना बताए ही चले गए हमने सुनाया कि मोनिका अपने मा के कतल का इल्जाम आपके पर लगा रही है तो कहीं आपके डर की वेजित नहीं कहीं चलेगे या फिर आपने उनको गाइब है सर किसी ने कुछ भी बोल दिया और आपने सवाल दाग दिया मुझे इस लड़की की दिमागी हाला ठीक नहीं थी और आप ही देखी ना जिस तरीके से ये लाइव आकर ड्रामा कर रही है आपको ये नॉर्मल लग रही है खेर अच्छे बताईए कि आपकी तहकी कात में कैसा में आया था मॉनिका की महा कात्री किस ने किया हो सर एक लेंदार था मुझे को लिया था इसके पैसे देने थे मॉनिका के बापको इस पर हमें शक भी था लेकिन ये साथ साल से कायब है लेकि मैं मानता हूं कि मेरी वाइफ ने आपको बट परिशां किया था लेकिन इस वट आप इसको परिशां कर लें मैंने आपको बोल दिया है ना कि मेरी वाइफ की मान से अरत चीक नहीं है मैं पॉट नहीं हूँ और मैंने कोई जूट नहीं बोला ये तो ना आप बोलो ही मत पदा किया हैं ने आपने अपने अफेस वालों पे कई सारी जूटे आरोप लगाएं sexual harassment, molestation और उसके बाद खुद पीछे अट गई है नहीं सर मैं पीछे नहीं अटी थी और तब मैंने कोई जूट नहीं बोला था बस बात इतनी थी कि तब भी मेरे पती में साथ नहीं दिया था और आज भी साथ नहीं दे रहे पर इस बार सर कोई साथ दे ना दे मैं प्रीती को इंसाफ दिला कर रहूँगी जिसके घर पे आप हमें ले के गई थी? पर तब तो आपने कहा थे कि आप उसको जानती तक नहीं सर तब नहीं जानती थी पर कल रात उसने मेरे सपने में आके अपना नाम बताया आप फिर हमें घुमा रही है मेडम सर मैं आपको घुमा नहीं रही हूँ मैं सच कह रही हूँ उस लड़की का नाम प्रीती सहरीन है वो अगरवाल हॉस्पिटल में काम करती थी अगर आपको सबूत चाहिए न तो आवाज आके पूछ लीजे अगर वो जिन्दा मिल गई तो मैं मान लोंगे मैं पागल हूँ कई मनोचिकित्सक ग्यानी विचारशील व्यक्तियों का हवाला देकर या खुद के अनुभव के आधार पर हम ये कहते हैं कि हम जो भी सपने देखते हैं वो हमारे अंदर उमढ रहे असंख विचारों का एक कालपने त्रिश्य होता है किन्तु अभी तक ये सच्चाई दुनिया के सामने नहीं आई थी फिर निश्या के सपने में वो कैसे दिखाई दी ये सवाल इस केस का पैमाना ही बदल के रखने वाला था वही दूसरी और मोनिका की तलाश में अब एक नया किरदार सामने आया था मुकुल यादाओ जैसे सीता पुर पुलिस मोनिका की मा का हत्यारा मान के पिछले साथ सालों से ढूंड रही थी वही उस केस के इन्वेस्टिगेटेव आफिसर ऐसा ही जावेद की भूमिका भी सवालों के गहरे में थी मोनिका के साथ ऐसा क्या हुआ था जो आज वो सोशल मीडिया पे लाइव आकर आत्म हत्या का प्रयास कर रही थी जी हाँ सर प्रीती सर इन हमारे याई काम करती है वो नर्स है यहाँ पर सब्सक्राइब एड्रेस मुझे मैसेज़ करो यगरते सेनफ? जी सर मॉनिका कहा है? मॉनिका? क्या कर के दिया मॉनिका? तलाशिलो पुरा कर, और है तलाशिलो सर, सर हुआ क्या है? सब जागे चेक करो सर, किया क्या है मॉनिका ने? यह कर रही है वो सुसाइट कहा है यह? और इसके फादर कहा है क्रिष्णा? मैं क्रिष्णा से पिछले 6 महीने से नहीं मिली हूँ मुझे नहीं पता वो कहा है अब यह मत बोलना के यह भी नहीं पता कि मॉनिका कहा है सब पता कि हमने, मोनिका के फादर कृष्णा से, दूसरी शादी की थिना आपने? लेकिन सर, अब हम अलग हो चुके हैं. सर, कृष्णा ने अलग होने से पहले मोनिका की भी शादी कर दे थी. मोनिका अपने पती के साथ रहती थी. कौन आप इसका पती? सर वो कुनाल या दो कहा रहता है वो सर मुझे 15 मिनिट पहले ही पता चला कि मोनिका ने इस तरह लाई बाकर प्लीज उसे बचा लीजिए सर बचाएंगे पहले यह बता वो इस वक्त हो है कहा मालूम नहीं सर तुम्हारी बीबी है तुम्हें नहीं मालू फेक आइडिक नमबर इस्तेमाल करके यह सब कर रही अरो फिस्टर वो कहां से है उसके पास सर मुझे नहीं पता फिसल के बारे में सर मैं तो तीन भीने पहले ही मोनिका से अलग हो गया था दरसल वो मेरी दूसरी बीवी थी अपने बेटे की परवरिश के लिए मैंने उससे शादी की थी और सब कुस ठीक चल रहा था सर अलेकर उसके सपने बहुत बड़े थे वो एर होस्टेस बनना चाहती थी और मैं एक मिडल क्लास आदमी बस सर हमारे विचार नहीं मिल रहे थे और एक दिन वो रूट कर मुझे छोड़ के अपने घर चली गई अपने घर का अपने दूसरी मा जागरती के यहां पर वो वहां नहीं है और जागरत ने भी हमें ऐसा कुछ नहीं बताया कि मोनिका तुमा छोड़ चुकी थी वो पक्का जूट बोल रही है सर उसे मोनिका तो क्या, उससे पापा की भी नहीं पडी थी और सर उसने मोनिका के पापा को भी अपने घर से बाहर निकाल दिया था यह ही कोई 6 मीने पहले मेंनो बहुंने आधार निवास में देखा था तब मुझे पता चला, सर सुनो तुम अभी घर मत आना पुलिस अभी आके गई है 12 बंकी पुलिस उस लाश की पहचान नहीं कर पाई है लेकिन उस लाश के चाहरा पृती से मिलता है सब निशा हमें उन्नाफ के कुड़ेदान के पास लेके गई और पृती की लाश मिली बारबंकी में एक साल पहले तक पृती अपनी मा के साथ उस घर में रहती थी और अपनी मा की मौत के बाद वहां से शिफ्ट हो गई लेकिन नेनू सबाद ही है क्या निशा को वाकई में पृती के सपने आते हैं क्या मसला कुछ और है क्योंकि निशा लगातार इस बात को बोल रही है कि वो पृती को जानती तक नहीं है तो पर इस मर्डर केस में यह भूत और सपने का क्या माच रहा है कुमीने, तुने पृती को मार रहा है ना मैं तेरी जान ले लूँगी, तुझे छोड़ूँ की नहीं तो देख, मैं तुझे चान से मोड़ूँगी, फिर कुछ पी नहीं छोड़ूँगी सर में सुरेंदर नात अधान निवास में पता किया है क्रिष्णा कल से वहां रिखाय में दिया मोनिका इस सुबा से लाइव है, तो फिर क्रिष्णा कहा है सर, एक अपडेट है निहा, पता करो क्रिष्णा कहा, मैं कॉल बैक करता हूँ सर सर, साइबर सल ने ये फोटो भेज़ा है मोनिका जिस फेक ID के नंबर से लाइव है उसके CDR में इस गुपालदास का नंबर मिला है कानपूर का रहने बाला है, लेकिन ये भी गायब है इक कान ये कॉपालदास? दो नंबर के धंदे करता हैं सर, कई हिस्टीचीटर से कॉंटेक्ट है उसका अगा बॉनिका जिस नंबर इस्तेमाल कर रही है तो भी किसी हिस्टीची शेटर करा सार, यह लड़की कह रही है कि 90K व्यूज के बद किसी का मदर करेगी अज मेरे अंच से पहले तुमने तो कहा था कि तुम प्रीती को जानतीय तक नहीं है पर पदा कि हमने प्रीती जिस हॉस्पिटल में जॉब कर थी तुम भी वह जॉब कर चुकी है हाँ, सर, मैं भी याद करनी की कोशिश कर रही थी ति आखर मैंने प्रीती को देखा काया तो याद आया कि प्रीती ने जब हॉस्पिटल जॉइन किया था उसके पंदरा दिन बाद में ने छोड़ दिया था तब से मैं उसे मिली भी नहीं मैं आपको एक बात बताना तो भूली गए कल रात प्रीती मेरे सपने में फिर आई थी और इस बार उसने मुझे अपने खूनी के बारे में बताया कि उसका खून किसने किया है सर यहां तक कि उसने मुझे यह भी बताया किस घर में, ढूंडो उसे, वो इसी रिया में आसपास कहीं होगा, उसे ढूंडना बहुत जरूरी है क्योंकि वही एक है, जो हमें मोनिका तक पहुंचा सकते हैं. सर, सर. जी, सर. इसको जानते हैं, यानिल कुमार है ना, तुम्हारी होस्पिटल में काम करता था, और तुम ने इसके उपर मोलिस्टेशन का चार्ज भी लगाया था है, अब इस ता मुर्डर का चार्ज लगा कि इसे बसाना चाती हो, मैं इसे क्यों फसाऊंगी, यह बहुत ही कमीना आदमी ह मैं सर, हमारे हॉस्पिटल में एलेक्टर डिपार्टमेंट में काम करता था, ना जाने क्यों एक दिन नौकरी छोड़ के चला गया और एक छोटी सी दुकान खोली रिए एलेक्ट्रोनिक रिपैर की, जहां पर टीवी, लाप टॉप साफ रिपैर करने लगा, सर, इसलिए द मोनिका, भले ही मैंने खरीद के तुम से शादी किये, पर मैं ये रिष्टा उसी शिद्द के साथ नहीं भाऊंगा जैसा पती-पत्मी में होता है इसके दोशे जागरती है, मेरी बीवी के ओते में मैं जागरती के इश्क में पैसे उडाता रहा हूँ उसके खाशे पूरी करने के लिए मैंने बहले अपनी बीवी के साथा के आप फिर अपनी बीटी का उस जागरती के ज़े से मैंज़ा भलाज़ा अब इस जेल में तुन सजा भुखतेगा न और जागरिती के वज़ा से नहीं तरे अपने कर्मों की वज़ा से भुखतेगा चल बोल सब मैं जागरिती को कुछ करना चाहता था पृत्ती अकेली थी अगर पे एक अयाश औरत को महँगा तौफ़ा देने के लिए तूने एक लड़की को मार दिया यह भी शामिल है नहीं सर मैं इसके शामिल नहीं हूँ माना कि मैं शौकीन हूँ लेकिन मैंने इसे यह कभी नहीं कहा कि किसी को मार के मुझे तौफ़ा दे और कृष्णा तेरा तीसरा पती यह तो पता ही है ना उसकी बेटी के साथ सर जो किया वो किश्णा ने किया मैंने कब बोला उसे कि अपनी बेटी का सौधा कर देखे सर अब सारे गुना मुझ पर ऐसे नहीं बढ़ सकते हर अपरादी अपनी सफाई में कुछ ना कुछ कहता है लेकिन मौनिका और उसकी मा के साथ जो ज्यातिया हुई उसकी कभी कोई माफी नहीं हो सकती मौनिका के पता कृष्णा के बाद पुलिस ने जल्दी ही मौनिका के पती कुणाल को भी गरफतार कर लिया मूनिका के होश में आने के बाद कई और चौंकाने वाले नाम सामने आए नेता, वकील, पुलिस अधिकारी, व्यापारी 28 से ज़ादा लोगों को नाम जट किया गया जिन्होंने मूनिका का रेप किया था निशा की कबाही? उसकी बाते सब कुछ सच साबित होई लेकिन वो सच्चाई निशाने सपने में देखी होगी ये बात काफी चौंकाने वाली है कई मनों चिकितसक आज भी निशा की मनों स्थिति समझते हुए इस अविश्वसनी सी लगने वाली घटना पर शोद कर रहे है लेकिन दुनिया में अकसर ऐसी घटनाय हुई है या हो रही है जिनके पीछे कोई लॉजिक या फैक्ट नहीं होता मैं आशितोष राना विदा लेता हूँ आपसे हम फिर मिलेंगे एक ऐसी ही कहानी के साथ जो आपको रखेगी सतरक और जिंदकी को सुरक्षत तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखिये और देखते रहिए क्राइम पैट्रोल सतरक चेहन